तब वहाँ एक तमिल गैंग था जो आसपास के इलाकों में डकैतियाँ करता था। उस समय एक टीम ने हमारी मदद की थी। Kannur Squad.
गाड़ी चालू करो।
और छोट
ये तो बाबा का
सॉल्व करने के लिए सिर्फ दस दिन है।
तो क्या तुम इस केस को सिर्फ दस दिन में सॉल्व कर पाओगे?
तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ज़बरदस्त और एक्शन से भरपूर और दिलचस्प किस्म की फ़िल्म की, जिसका नाम है kaunna squerd। इस फिल्म की कहानी बहुत ज़्यादा दिलचस्प है और क्राइम इन्वेस्टिगेशन पर बनी हुई है, जिसमें लीड रोल में आप लोगों को मम्मूटी नज़र आएंगे। अगर फिल्म की कहानी की बात की जाए तो फिल्म में गुंडों का एक गिरोह होता है जो बहुत ज़्यादा लूट मार करता और लोगों को बहुत ज़्यादा तंग करता है और ये लोगों को बहुत ज़्यादा बेरहमी और बहुत ज़्यादा खूंखार तरीके से मारते हैं, जिनको कोई पकड़ नहीं पाता। पकड़ना तो दूर की बात है, इनके अड्डों तक का पुलिस को मालूम नहीं होता। फिर ये काम या ये केस एक ग्रुप के सपुर्द किया जाता है ताकि वो इन गुंडों को पकड़ लें और इस ग्रुप का नाम kaunna squerd होता है, जिस पर ही फिल्म बनी है। और दोस्तों, आप लोग को बताते चलें कि इंडिया के एक जगह की kaunna squerd के एक असल में ग्रुप है जिस पर ये फिल्म बनाई गई है। उन्हीं kaunna squerd के ग्रुप पर ये फिल्म बनी है। इस ग्रुप में मम्मूटी लीडर होते हैं जो कि एक ही वीक में इस ग्रुप को पकड़ लेते हैं, जिस पर सब लोग हैरान रह जाते हैं। इस ग्रुप के तमाम लोग बहुत ज़्यादा शार्प और तेज़ दिमाग होते हैं और इनके जासूस हर जगह होते हैं, जिससे इनको हर खबर आसानी मिल जाती है। तो दोस्तों, इस फिल्म की हर लाइन और रोल बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके से लिखा गया है। और फिल्म के शुरू में टीम को एक केस सौंपा जाता है, तो शुरू में देखने से ऐसा लगता है कि केस बहुत आसान है और बहुत ज़्यादा जल्द सॉल्व हो जाएगा, लेकिन जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है वैसे ही केस बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता चला जाता है और बहुत मुश्किल तरीन हो जाता है। और केस के मुतालिक क्लूज़ भी जो होते हैं वो भी सही साबित नहीं होते और ना ही सही से मिल रहे होते हैं। फिर इस केस को सॉल्व करने में बहुत सी मुश्किलात और परेशानी आती हैं। यानी ये फ़िल्म बहुत ही ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन पर बनी हुई है और आपको कहीं से भी बोर नहीं होने देगी और ना ही ऐसा लगेगा कि ये क्या है या ये कैसी फ़िल्म है। और एक बात कि इस फिल्म का बजट भी कोई छोटा मोटा नहीं दिखाया गया, बल्कि इस फिल्म को सौ करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया है। और फिल्म में जब ये टीम आखिरकार मुश्किल से क्रिमिनल तक पहुंच जाते हैं बहुत सी मुश्किलात के बावजूद, तो वो क्रिमिनल इनसे एक स्टेप आगे होता है, यानी आगे का सोचकर इनसे बच निकलता है। इस किस्म की स्टोरी पर इस फिल्म को लिखा गया है। फिल्म में बहुत से लोग आप लोगों को देखने को मिलेंगे, जिसमें कृष्णा, अर्जुन और रैश लांबा, इनमें और भी बहुत से अहम नाम हैं जो फिल्म का हिस्सा हैं। और इस फिल्म को अगर प्रोडक्शन की बात कर ली जाए तो फिल्म को प्रोड्यूस खुद मम्मूटी जी ने किया है। और इस फिल्म को काफ़ी हद तक थ्रिलिंग और कॉम्प्लिकेटेड और काफ़ी हद तक एक ज़बरदस्त हीरो और विलन का तड़का के साथ साथ पुलिस की ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखाई गई है कि पुलिस भी बहुत सारे काम करती है। नॉर्मली फिल्मों में इनको दिखाया जाता है कि ये लोग सिर्फ रिश्वत लेते हैं या ये लोग बेकार होते हैं, कोई काम नहीं करते। और अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात की जाए दोस्तों, तो इस फिल्म को रोबी वर्गीस राज ने डायरेक्ट किया है।
तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।